नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आकृति चैनल में स्वागत है। दोस्तों, हिंदू कैलेंडर के अनुसार अक्षय तृतीया का पर्व हर साल वैशाख महीने में शुक्ल पक्ष के तीसरे दिन मनाया जाता है। अलग-अलग स्थानों पर इस तिथि को अक्ति, आखातीज या अखतीज के नाम से भी जाना जाता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अक्षय तृतीया का महत्व, उसकी पूजन विधि और व्रत कथा के बारे में। आइए सबसे पहले जानते हैं अक्षय तृतीया का महत्व। ऐसी मान्यता है कि अक्षय तृतीया के दिन किया गया कोई भी काम लगातार बढ़ता है और समृद्ध होता है। इस दिन कोई भी शुभ काम करना हो तो पंचांग देखने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि पूरे दिन को ही बहुत शुभ और पवित्र माना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की आराधना करने से इच्छित फल की प्राप्ति होती है। ऐसी मान्यता है कि अक्षय तृतीया के दिन ही भगवान परशुराम जी का जन्म हुआ था। इस दिन भगवान विष्णु के चरणों से माँ गंगा पृथ्वी पर अवतरित हुई थी। इस पवित्र दिन पर दान पुण्य करने का विशेष महत्व होता है। आइए जानते हैं अक्षय तृतीया की पूजन विधि के बारे में। इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद पूजा स्थल पर बैठ जाएं। फिर पूजा चौकी पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की प्रतिमा के साथ धन कुबेर का चित्र स्थापित करें। अब भगवान विष्णु को गंगाजल से शुद्ध करके तुलसी और पीले फूलों की माला अर्पित करें। इन्हें भोग में केला, नारियल, पान, सुपारी और मिठाई अर्पित करें। माता लक्ष्मी को कमल का फूल अत्यंत प्रिय है, इसलिए इन्हें कमल का फूल अर्पित करें। फिर विष्णु चालीसा और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें और अंत में विष्णु जी की आरती करें। हिंदू धर्म शास्त्र के अनुसार इस दिन पितरों का तर्पण करना भी बहुत शुभ माना जाता है और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। आइए जानते हैं अक्षय तृतीया व्रत कथा के बारे में। मान्यताओं के अनुसार प्राचीन काल में एक धर्मदास नामक वैश्य रहता था। उसकी देव और ब्राह्मणों के प्रति काफी श्रद्धा थी। इस व्रत के महत्व को सुनने के बाद उसने इस पर्व के आने पर गंगा में स्नान करके विधि पूर्वक देवी देवताओं की पूजा की। इसके पश्चात उसने स्वर्ण, वस्त्र और दिव्य वस्तुएं ब्राह्मण को दान में दी। अनेक रोगों से ग्रस्त और वृद्ध होने के बाद भी उसने उपवास करके धर्म कर्म और दान पुण्य किया। यही वैश्य दूसरे जन्म में कुशावती का राजा बन गया। कहते हैं अक्षय तृतीया के दिन किए गए दान और पुण्य के कारण ही वह बहुत धनी और प्रतापी राजा बना। वह इतना धनी और प्रतापी राजा था कि त्रिदेव भी उसके दरबार में अक्षय तृतीया के दिन ब्राह्मण का भेष धारण करके उसके महायज्ञ में शामिल होते थे। अपनी श्रद्धा और भक्ति का उसे कभी घमंड नहीं हुआ और महान वैभवशाली होने के बाद भी वह धर्म मार्ग से कभी विचलित नहीं हुआ। माना जाता है कि यही राजा आगे चलकर राजा चंद्रगुप्त के रूप में पैदा हुआ। उम्मीद है यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और यदि आप यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो आकृति पेज को लाइक करें ताकि हमारी आगे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।